जय हिंद साथियों, डॉक्टर संग्राम पाटील बात कर रहा हूँ। साथियों, कुछ दिन पहले भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा साहब ने कहा था कि शिवसेना अब ख़त्म होने को आई है, ख़त्म हो ही गई है और ये सारे जो प्रादेशिक पक्ष है ये ख़त्म हो जाएंगे और सिर्फ बीजेपी ही बचेगी। तो उस वक्त हमने उनका मजाक उड़ाया था, कुछ लोगों को गुस्सा भी आया था, मैंने भी सोशल मीडिया पे पोस्ट की थी। तो साथियों, आज हम देख रहे हैं कि भाजपा ने ये जो शिवसेना का एकनाथ शिंदे वाला जो गुट है, इनके ज़रिए इनके आ, इनका मुखौटा लगा के न्यायालय में जाकर और चुनाव आयोग के पल्ले में ये सारा मसला पुश करके चुनाव आयोग से आज शिवसेना पक्ष और शिवसेना का जो चुनाव चिन्ह है उसको फ्रीज कर दिया। और आगे जाके ऐसा दिखाई देता है कि ये टेम्पररी डिसीजन है, लेकिन आगे भाजपा और मोदी जैसे चाहेंगे वही डिसीजन वो लेंगे और शिवसेना को हमेशा के लिए ये जो उसकी जो मान्यता है पक्ष एज अ पॉलिटिकल पार्टी, इसको भी ख़त्म कर देंगे और चुनाव चिन्ह भी परमानेंटली आइदर ख़त्म कर देंगे या तो शिंदे गुट को दे देंगे। तो ये सब जो शुरू हुआ है ये भाजपा के ज़रिए शुरू हुआ है। भाजपा के एक मंत्री है, उन्होंने महाराष्ट्र में कहा है कि हमने, इन्होंने जाहिर एक सभा में कहा था कि किस तरीके से हमने शिवसेना के 40 एमएलएस को भगाकर हम लेके गए, उनको संभाल के रखा और उनको हमने सपोर्ट किया और इस तरह से कैसे हमने सरकार पलट दी। भाजपा के ही एक बड़े मिनिस्टर है देवेंद्र फडणवीस साहब, वो कुछ दिन पहले जुलाई महीने में उन्होंने कहा था कि ये जो चुनाव चिन्ह है ये एकनाथ शिंदे को के गुट को ही मिलेगा, वही असली शिवसेना है, यह हमें विश्वास है। तो उन्होंने एकदम जाहिर कॉन्फिडेंटली ये स्टेटमेंट किया था। और एकनाथ शिंदे के गुट के एक जो एमएलए है जो शिवसेना से ठाकरे गुट से एकनाथ शिंदे के साथ गए हैं बीजेपी के साथ, उन्होंने जाहिर कहा था कि सुप्रीम कोर्ट जो है ये हमारी ये जो केस है इस पर चार पाँच साल के लिए कोई भी रिजल्ट नहीं देगा, तब तक 2024 के इलेक्शन हो जाएंगे और हम उसमें जीत भी जाएंगे। तो किसी को कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है कि हम ये केस कोर्ट में लड़ रहे हैं क्योंकि इसका रिजल्ट आएगा ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट इसका रिजल्ट ही नहीं देगा। तो भाजपा पहले ही कुछ प्रेडिक्ट कर रही थी, उन्होंने शिवसेना के एमएलएस को भगाकर गुवाहाटी लेके गए और उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष कहते हैं कि हमने शिवसेना को अब ख़त्म कर दिया है। फडणवीस कहते हैं कि चुनाव आयोग शिवसेना का चुनाव चिन्ह शिंदे गुट को ही देगा।
और फिर आज उनके जो एक मंत्री है वो कहते हैं कि हमने किस तरीके से ये सब जो था ये हमने कराया, हम उनको एमएलएस को लेके गए, हमने उनको संभाल कर रखा, हमने उनको सपोर्ट किया। तो ये सारी जो कसरत थी ये शिवसेना को ख़त्म करने की थी और जो एमएलएस थे वो लोगों को बता रहे थे कि हम हिंदुत्व के लिए यहाँ से गए हैं, ये उद्धव ठाकरे साहब जो है ये हिंदुत्व को मानते नहीं है, इन्होंने हिंदुत्व छोड़ दिया है और इसलिए हम इनको छोड़ के चले गए हैं। लेकिन इसके पीछे भाजपा का ये सारा प्लानिंग था और इन्होंने ये सारी जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है, हमारी यंत्रणाएं हैं, इनको मैनेज किया है, इनके ऊपर दबाव डालकर ये सब कराया है। ये हब साबित हो चुका है। अब लोगों को ये डिसाइड करना है कि वो देश में क्या चाहते हैं। एक ऐसी पार्टी, ऐसी सरकार जो लोकतंत्र को नहीं मान रही है, सारे लोकतांत्रिक जो व्यवस्थाएं हैं, संगठन है, उनका गला घोट रही है, या हम लोकतंत्र संविधान वाला चाहते हैं भारत में, ये हमको तय करना है। साथियों, ये वीडियो शेयर कीजिएगा। जय हिंद।